करण जौहर का chat show coffee with Karan season eight इन दिनों सुर्खियों में छाया हुआ है। शो में कई सेलिब्रिटी शिरकत कर रहे हैं और अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़े कई किस्से खुलासे भी कर रहे हैं, जिसे लेकर फैंस के बीच बज़ बना हुआ है। इस शो में अब तक रणवीर सिंह, दीपिका पादुकोण, सनी देओल, बॉबी देओल, सारा अली खान, अनन्या पांडे नज़र आ चुके हैं और अब शो में Alia Bhatt ने करीना कपूर के साथ शिरकत की थी। उन्होंने बातचीत के दौरान अपने उस स्टेटमेंट पर भी बात की, जिसके बाद Ranbir Kapoor को Toxic Husband का टैग दे दिया गया था। तो चलिए आपको बताते हैं कि Alia ने इस पर क्या कुछ रिएक्ट किया है, क्या कुछ कहा है। एपिसोड के एक हिस्से में Alia Bhatt ने रणबीर को टॉक्सिक पति कहे जाने पर चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि कई सारी चीजें बेवजह उठा ली जाती हैं, जैसा कि उस वीडियो की वजह से हुआ। मैंने उस वीडियो को देखा और अपनी टीम से कहा कि ये कुछ अलग जा रहा है। फिर मैंने कहा चलो जाने दो, क्योंकि वो तो हमेशा ही कुछ न कुछ कहते हैं। लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि कई आर्टिकल्स ऐसे ऐसे भी आ रहे हैं जिसमें रणबीर को टॉक्सिक पति बताया जा रहा है। Alia ने बातचीत के दौरान आगे कहा कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिन पर लोग बात कर सकते हैं, जिन पर बात करनी चाहिए, लेकिन मैंने देखा कि बात उस बारे में हो रही थी जिसका मतलब ही पूरी तरह गलत निकाला गया था। मुझे इन सब में सिर्फ एक बात का बुरा लगा कि लोग जैसा रणबीर को समझते हैं वो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। वो लोगों की सोच से एकदम परे हैं, अलग हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये पूरा मामला Alia Bhatt के एक वीडियो के बाद शुरू हुआ था। दरअसल वोग इंडिया के लिपस्टिक हैक से जुड़े एक वीडियो में Alia ने कहा था कि वो ज्यादातर न्यूड लिपस्टिक ही लगाती हैं। इसके बाद Alia ने वीडियो में लिपस्टिक लगाई और उसे पोंछ दिया। इसके बाद Alia ने कहा कि वो लिपस्टिक लगाने के बाद इसे वाइप कर देती हैं, क्योंकि रणबीर को उनका लिपस्टिक लगाना पसंद नहीं है। जब वो उनके बॉयफ्रेंड थे और Alia उनसे मिलने जाती थी तब भी रणबीर उनसे लिपस्टिक पोंछने के लिए कहते थे, क्योंकि रणबीर को उनके नेचुरल लिप्स ज्यादा पसंद है। इसके बाद रणबीर को जमकर ट्रोल किया गया था, उन्हें टॉक्सिक पति, कंट्रोलिंग पति और भी ना जाने क्या क्या कह दिया गया था। लेकिन अब Alia ने इन सब पर चुप्पी तोड़ते हुए अपनी बात रख दी है और साफ कर दिया है कि रणबीर बिल्कुल भी वैसे नहीं है जैसा कि लोगों को लगता है।
Bollywood की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर।